ॐ कर्पूरे गौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि Makar Rashi वालों का 24 November 2020 का दिन कैसा बीतेगा, आने वाले समय के दौरान आपके जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा।
सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके घर परिवार के बारे में। दोस्तों, आने वाले समय से पहले अगर आपके घर परिवार में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था तो आने वाले समय के दौरान उस परेशानी को आपको खत्म करना होगा, क्योंकि इस काम को करने में आपका समय, आपका भाग्य आपका साथ अवश्य देगा। वैसे अगर आपके धन संपत्ति की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। दोस्तों, आने वाले समय से पहले अगर आपका पैसा कहीं रुका हुआ था, कहीं फंसा हुआ था, तो आने वाले समय के दौरान उस रुके हुए धन को आपको प्राप्त करना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय के दौरान धन संपत्ति के मामलों में परेशानी का सामना आपको अवश्य करना होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दौरान आपके स्वास्थ्य के मामलों में आपका समय आपका साथ देगा या नहीं देगा। मित्रों, आने वाले समय के दौरान अनचाहे ख्यालों को आपको अपने दिमाग से दूर करना होगा, क्योंकि आने वाले समय के दौरान आपको शांत और तनाव से मुक्त रहना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय के दौरान आपके स्वास्थ्य के मामलों में आपका समय आपका साथ नहीं देगा। मित्रों, आने वाले समय के दौरान जिस काम को करने से आपको मानसिक तौर पे मजबूती मिले, आप वही काम करें। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दौरान आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है।
मित्रों, टोटका बहुत ही ज़्यादा सामान्य है। आने वाले समय के दौरान अपने समय को बेहतर और शानदार बनाने के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा हरे रंग का वस्त्र पहनना चाहिए। मित्रों, आज आपके लिए भाग्यशाली अंक है दो यानी कि टू। आज आपके लिए भाग्यशाली रंग है लाल और मैरून। तो यही था आज के दिन का Rashifal. तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।